Technical civil के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आशा करता हूं कि आप और आपके परिवार वाले बिल्कुल सेफ और स्वस्थ होंगे। फिलहाल आप Structural planning सीरीज का थर्ड एपिसोड देखना शुरू कर चुके हैं। इस सीरीज के अब तक हमने दो एपिसोड कंप्लीट किए थे। पहले एपिसोड के अंदर हमने कॉलम की प्लानिंग को देखा, दूसरे एपिसोड के अंदर हमने बीम की प्लानिंग को देखा और आज आप तीसरा एपिसोड देख रहे हैं जिसके अंदर हम स्लैब की प्लानिंग को देखेंगे। अब आप कह रहे हो सर प्लानिंग क्या, हम किस तरह की प्लानिंग देख रहे हैं, तो जो लोग नहीं जानते उन लोगों के लिए छोटा सा मैं ये एक्सप्लेनेशन दे दूं कि स्ट्रक्चर के अंदर दो तरह की प्लानिंग्स होती हैं, एक आर्किटेक्चरल प्लानिंग और एक दूसरी Structural planning. आर्किटेक्चरल प्लानिंग का मतलब होता है कि आपके पास जो भी प्लॉट या जो भी फ्लोर एरिया है उसके अंदर कौन सा रूम कहाँ आएगा, कौन सी स्पेस किस तरह से यूटिलाइज होगी, ये जो प्लानिंग होती है इसको हम आर्किटेक्चरल प्लानिंग कहते हैं। उसमें इंटीरियर एक्सटीरियर वगैरह सब आ जाता है। लेकिन जब स्ट्रक्चर बनता है तो स्ट्रक्चर के अंदर जब डिजाइन करनी होती है उसकी, तो हमें खास करके जो हमारे आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर्स होते हैं जिसके अंदर फ्रेम मेंबर्स होते हैं, कॉलम, बीम, स्लैब, फुटिंग वगैरह, तो ये जो मेंबर्स होते हैं हमें इनकी अलग से पहले शुरू में प्रिलिमिनरी प्लानिंग करनी पड़ती है कि भाई हमें कौन सा बीम कौन सा कॉलम कहाँ रखना चाहिए पर्टिकुलर प्लानिंग के हिसाब से या पर्टिकुलर स्ट्रक्चर के हिसाब से, स्लैब कौन सा देना होगा, फुटिंग कौन सी देनी होगी, कॉलम कौन सा होगा, कहाँ पर आएगा, बीम कैसी, ग्रिड कैसी बनेगी। तो ये एक प्रिलिमिनरी जो है स्ट्रक्चर की प्लानिंग होती है। तो उसी Structural planning को हम इस सीरीज के अंदर डिस्कस कर रहे हैं और समझ रहे हैं। ठीक है, जो लोग फ्रेशर्स हैं, जो लोग बिगनर्स हैं, उन लोगों के लिए बहुत जरूरी है, आपके फंडामेंटल्स को ये बहुत मजबूत करेगी ये सीरीज, है ना। एक Civil Engineer के तौर पर आपके फंडामेंटल मजबूत होना जरूरी है, अनिवार्य है। तो कृपया करके इस पूरी सीरीज को पहले से लेकर आखिर तक आप फॉलो कीजिएगा। अभी और भी इसके एपिसोड्स आने वाले हैं जिसके अंदर हम और भी जो हमारे प्रिंसिपल एलिमेंट्स होते हैं स्ट्रक्चर के अंदर उन सभी के बारे में वन बाय वन डिस्कशन करेंगे। ठीक है, चलिए तो फिलहाल बात करते हैं आज की इस वीडियो के ऊपर। तो आज हम जो है हमारे RCC frame building के अंदर या आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर के अंदर जो स्लैब की Structural planning होती है उसके बारे में विस्तार में चर्चा करेंगे, डिस्कस करेंगे डिटेल में एकदम, और बिल्कुल सिंपल और साधारण शब्दों में, साधारण तरीके से, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड शब्द में इस्तेमाल नहीं करूंगा और ना ही बहुत ज़्यादा कोई टेक्निकल या एडवांस हम जो है इसके अंदर चीज़ें एक्सप्लोर करेंगे, बल्कि हम उन्हीं एडवांस चीज़ों को, उन्हीं मुश्किल चीज़ों को सिंपल और साधारण तरीके से अपने हिसाब से समझेंगे ताकि आपको वो आसानी से समझ में आ जाए। हमारा मुद्दा क्या है, आपको ईजिली समझ में आ जाना चाहिए। ठीक है, चलिए मुश्किल से मुश्किल चीज़ें। ओके, तो आज हम स्लैब की जब प्लानिंग की बात करते हैं तो आपके माइंड में पहले रहना चाहिए कि मेजरली दो तरह के स्लैब्स होते हैं। मेजरली जो हम देख रहे हैं, एक होता है वन वे स्लैब और दूसरा होता है टू वे स्लैब। आप लोगों ने इसमें काफी लोगों ने सुना होगा, ठीक है, कि वन वे स्लैब किसे कहते हैं और टू वे स्लैब किसे। अब वन वे स्लैब और टू वे स्लैब पे जरा डिटेल में चर्चा करते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे धीरे धीरे वन बाय वन और हर एक चीज पे डिस्कस करेंगे। और हाँ, इस पूरे वीडियो को देखने के बाद या वीडियो को देखने के दौरान अगर आपके कोई कंफ्यूजन्स आते हैं और माइंड में अपने क्रिएट होते हैं तो तुरंत आप कमेंट के अंदर लिखिएगा, हम कोशिश करेंगे पूरी कि आपके उन कमेंट को हम क्लियर करें। ठीक है, चलिए तो हम बात करते हैं वन वे और टू वे के लिए। देखो, जब भी स्लैब की प्लानिंग की बात होती है तो वो उसके अरेंजमेंट पर निर्भर करता है, उसके स्पान पर निर्भर करता है कि भाई उसकी अरेंजमेंट वो वहाँ पर कैसे सपोर्ट है, उसको अवेलेबल सपोर्ट कैसे हैं, उसका रेशियो स्पान कैसा है, तो ये इस पे बात होती है। ठीक है, हम यहाँ पर ज़रा चीज़ों को डिफ्रेंशिएट करके समझने की कोशिश करते हैं। हम अगर एक ऐसा स्पान देख रहे हैं जो जिसका longer span by shorter span, ध्यान दीजिएगा एक रेशियो होता है इसके अंदर, एक L Y by L X, L Y by L X करके एक रेशियो होता है। अगर ये ग्रेटर देन इक्वल टू 2 हुआ, ध्यान दीजिएगा ये L Y by L X क्या है बेसिकली, तो ये मैं फिगर आपको यहां पे बता देता हूं। ठीक है, ये एल वाई होगा यानी लॉन्गर स्पान और ये एल एक्स होगा यानी शॉर्टर स्पान। ये जब भी टर्म आपको मैं यूज करूंगा तो समझ में आ जाना चाहिए कि ये एल वाई किस चीज की बात हो रही है और एल एक्स किस चीज की बात हो रही है। एल वाई हमेशा हम यहाँ पर लॉन्गर स्पान को दर्शाने के लिए यूज करते हैं और एल एक्स हमेशा यहाँ पर शॉर्टर जो स्पान होता है या शॉर्टर साइड जो होती है उसको दर्शाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो जब भी आपके स्लैब का L Y by L X ratio है ना, कीप it in mind और write it down, note it down, L Y by L X ratio जब भी आपका ग्रेटर देन इक्वल टू 2 होता है तो वहां पर हम उसे वन वे स्लैब कहते हैं। ये वन वे स्लैब की लिस्ट में आ जाएगा। ठीक है, पहला तो क्राइटेरिया ये हो गया। दूसरा क्राइटेरिया वन वे स्लैब का ये होता है कि इसके अगर सिर्फ दो एजेस पर सपोर्ट अवेलेबल है, यानी एक सपोर्ट यहां पर है एक बीम के तौर पर, ठीक है, और दूसरा बीम यहां पर है, ये दूसरा बीम है आपका, तो दोनों तरफ से बीम अवेलेबल है और ये L Y by L X ratio greater than equal to 2 है। ठीक है, तो यहां पर इसको वन वे स्लैब की तरह ट्रीट किया जाएगा और वन वे स्लैब की तरह ही इसको डिजाइन किया जाएगा। अब इसको वन वे स्लैब की तरह कैसे ट्रीट करते हैं, कैसे डिजाइन करते हैं, आगे इस पे भी चर्चा होगी। अभी बस बेसिक डिफरेंस समझ लीजिएगा कि वन वे और टू वे का बेसिक डिफरेंस क्या है। ठीक है, तो ये पहली कंडीशन हो गई। अब दूसरी चीज, अगर आपका L Y by L X ratio less than 2 हुआ, ध्यान दीजिएगा, रेशियो अगर लेस देन 2 हुआ और आपका स्लैब अगर चारों तरफ से सपोर्टेड हुआ, यानी चारों तरफ से बीम अवेलेबल है सपोर्ट के लिए, ठीक है, तो इसको हम टू वे स्लैब की तरह ट्रीट करेंगे और उसी की तरह डिजाइन करेंगे। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, वन वे स्लैब की निशानी होती है, इसका जो नोटेशन होता है जिससे हम इसको इंडिकेट करते हैं वन वे स्लैब, वो ये वन वे स्लैब होता है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये जो मैंने अभी बनाया है निशानी, ये इसको वन वे स्लैब कहते हैं और ये ये जो निशानी है आप देख रहे हैं, इसको हम टू वे स्लैब की निशानी कहते हैं। ये कुछ छोटी छोटी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। आप जब भी ड्राइंग रीड करोगे तो आपको ये इस तरह से साइन वहां पे दिखेगी, तो you should able to understand कि ये निशानी क्या कहना चाहती है हमें, ठीक है। तो ये वन वे का निशानी है और ये टू वे का निशानी है, ठीक है। इतना हमने देख लिया। ओके, अब वन वे और टू वे के अंदर एक मेजर बहुत डिफरेंस है। मेजर डिफरेंस क्या है उनके अंदर? Load transferring path. अब लोड ट्रांसफरिंग पाथ में क्या डिफरेंस है, आइए जरा उस पर चर्चा करते हैं, ठीक है। और उसके बाद हम उसका रेनफोर्समेंट के अरेंजमेंट को समझेंगे। हालांकि ये जो सारी चीजें हैं बहुत बेसिक्स हैं, आप लोगों ने अपने इंजीनियरिंग जो कॉलेज है, क्लासेस हैं, एकेडमिक्स वगैरह, उनके अंदर तो सारे पढ़े होंगे, लेकिन थोड़ा सा इसको हम रिवाइव कर रहे हैं ताकि आगे चीजें आपको आसानी से समझ में आए। तो वन वे के अंदर क्या होता है भाई साहब कि ये उसका सेंट्रल एक्सिस है, ठीक है, और ये इसका सेंट्रल एक्सिस है। वन वे के अंदर जब लोड ट्रांसफर होता है तो वो ऐसे होता है, ठीक है, यानी ये लोड यहां जाएगा, ठीक है, और ये लोड यहां जाएगा। जो लोड डिस्पर्सन है ना, वो कैसे हो रहा है, यहां पर हो रहा है और यहां पर हो रहा है। बात समझ में आ रही है आपको कि यहां पर जो ये सपोर्ट है, ये बीम जो यहां पर है, लोड आधा यहां पर जाएगा, आधा यहां पर जाएगा, ठीक है। और टू वे जो स्लैब होता है हमारा, उसके अंदर रेनफोर्समेंट का, सॉरी, जो लोड ट्रांसफरिंग जो पाथ होता है वो कैसे होता है, थोड़ा सा अजीब होता है। कैसे होता है देखिए, ये इस तरह से है, ये इस तरह से है, ये इस तरह से है और ये इस तरह से है। अब इसमें जो लोड ट्रांसफर हो रहा है वो एक तो यहां ये ट्रायंगुलर में हो रहा है और ये ट्रेपेजोइडल में हो रहा है, ठीक है। यानी यहां पर ये ट्रेपेजोइडल पाथ फॉलो कर रहा है, ये जो हमारा सपोर्ट है ये वाला, इसमें ट्रेपेजोइडल लोड जा रहा है, ठीक है, और ये जो लोड है यहां पर ये ट्रायंगुलर। अब आप कहोगे सर आप ये सब कैसे जानते हो, आपने देखा है उसको कि लोड कैसे ट्रांसफर हो रहा है, है ना, आप ये कैसे जानते हो? तो देखिए ये उनकी अपनी अपनी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, अपनी अपनी एक उनकी कहते हैं ना कि फितरत है कि वो इसी तरह से काम करते हैं। अगर आपके अंदर कोई एक आदत है, आपके अंदर कोई फितरत है, आपका अपना कुछ एक रूप रंग है, तो वो आपका अपना रूप रंग है जो कुदरती तौर पे आपको मिला हुआ है। अब उसको आप ये नहीं कह सकते हो कि ये मेरे अंदर कैसे आ गया, हो सकता है आपका डीएनए होगा या फिर आपकी फितरत होगी। तो उसी तरह से ये जो स्लैब होते हैं उनकी अपनी एक फितरत होती है, अपनी एक उनका तरीका होता है, एक पाथ होता है जिसको वो फॉलो करते हैं, ठीक है। और इसके अंदर कुछ साइंस भी होता है, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन फिलहाल आप समझ लीजिएगा कि यही इनके कॉमन पाथ है। अगर आप वन वे स्लैब को डिजाइन करते हो तो लोड इस तरह से ट्रांसफर होगा हमेशा, और अगर टू वे डिजाइन कर रहे हो तो इस तरह से ट्रांसफर होगा हमेशा, है ना। तो ये चीजें क्लियर होनी चाहिए आप लोगों को। ओके, तो ये वन वे और टू वे स्लैब के बारे में एक छोटी सी चर्चा थी हमारी, आपको पहले से पता होगा ये, लेकिन फिर भी मैंने आपको बता दिया। अब देखिए आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूंगा, छोटी सी बात आपसे करना चाहूंगा।
वीडियो हो सकता है थोड़ा सा लेंथी हो, है ना। अगर आप सीखना और समझना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और समझिएगा। अगर आप यहाँ टाइम पास कर रहे हो, आपको बस वीडियो ऐसे ही आप स्क्रॉल कर रहे थे, दिख गया, आपने क्लिक कर दिया, कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो आगे आपका देखने का कोई मतलब नहीं है, आप टाइम वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। लेकिन मैं चाहता हूं और मैं समझता हूं और ये डिमांड है, जरूरी है कि आज जो Civil Engineer है उनके फंडामेंटल्स बहुत ज्यादा वीक हैं। सिविल इंजीनियर्स के फंडामेंटल्स ऐसे हैं कि बिल्कुल उनको वो 4 साल कंप्लीट करके निकलने के बाद भी एक फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट की तरह उनका नॉलेज है, तो ये नहीं होना चाहिए। इसलिए हमारी कोशिश है, खास करके मेरी कोशिश है कि मैं आप लोगों को वो फंडामेंटल नॉलेज प्रोवाइड करूं। आप हमारे चैनल को खंगाल के देखिए जरा पीछे वीडियोस हमारे उसमें ऐसे ऐसे टॉपिक हमने रखे हैं जो आप सभी लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और वो आपको आने चाहिए। फंडामेंटल्स आपके स्ट्रांग होने चाहिए, जब फंडामेंटल स्ट्रांग होगे तभी आप आगे बढ़ पाओगे, है ना। तो ये फंडामेंटली आप लोगों को स्ट्रांग करने के लिए वीडियो है, हमारी सीरीज है, तो अगर आप इसमें अच्छी तरह से बने रहोगे तो बहुत अच्छा होगा, ठीक है। आगे हम बहुत अहम बातों पे डिस्कशन करने वाले हैं, चलिए। और आपको लगता है कि ये वीडियो आपके दोस्तों को भी काम आएगा, अपने क्लासमेट्स के साथ, तो उनको भी शेयर कीजिएगा। चलिए, तो फिलहाल हमने देख लिया कि वन वे और टू वे के अंदर क्या मतलब है, क्या डिफरेंस है, कैसे उनका स्ट्रक्चर है पूरा, ठीक है। अब देखिए, कोई भी स्ट्रक्चर डिजाइन इंजीनियर जब डिजाइन कर रहा होता है तो ये बिल्कुल उस पर पूरा फ्री हैंड होता है उसके पास कि वो जो स्लैब लेना चाहे, वन वे ले या टू वे ले, वो ले सकता है। बस स्ट्रक्चर की जो रिक्वायरमेंट है, जो लोड ट्रांसफरिंग का पूरा पाथ है, वो वेल डिफाइन होना चाहिए, स्ट्रक्चर आपका सेफ होना चाहिए और अल्टीमेटली जो टॉप में लोड आ रहा है वो बॉटम में आसानी से उतर जाना चाहिए शॉर्टेस्ट पाथ की मदद से। देखो प्रिंसिपल होता है इसका, ये प्रिंसिपल है कि टॉप टू बॉटम लोड आपका शॉर्टेस्ट पाथ फॉलो करते हुए गुजर जाना चाहिए, पूरा ट्रांसफर हो जाना चाहिए। This is the first and the most important rule और प्रिंसिपल ऑफ स्ट्रक्चर डिजाइनिंग, ठीक है। तो यही हमें ध्यान रखना है। इसके अलावा आपके पास पूरा फ्री हैंड है, आप चाहो उस तरह से डिजाइन कर सकते हो या आप कंसिडर कर सकते हो, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिसको आप ध्यान में रखकर ये डिसाइड कर सकते हो, तो वो कौन सी चीजें हैं आप लोगों के लिए मददगार साबित हो सकते हैं, एक एक करके हम चलिए आइए उस पर बात करते हैं। अब इसको थोड़ा रफ कर देते हैं ताकि बोर्ड हमारा थोड़ा सा फ्री हो जाए और फिर और भी जो चीजें हैं वो मैं आपको आसानी से बोर्ड पर ही बता सकूं, ठीक है, ओके। तो देखिए, अभी हमने देख लिया कि वन वे टू वे के अंदर क्या हो रहा है। अब देखिए कि एक वन वे स्लैब की अगर बात की जाए, अब थोड़ा रेनफोर्समेंट पे बात करते हैं और वन वे स्लैब के अंदर और थोड़ा डिटेल में बात करते हैं। देखिए, वन वे स्लैब की अगर बात की जाए तो अभी हमने दो कंडीशन वन वे की देखी कि अगर उसका Ly by Lx ratio greater than equal to 2 होता है तो हमें उसको वन वे डिजाइन करना चाहिए, और उसकी दोनों तरफ से अगर किसी दो साइड पे, लॉन्गर साइड पे सपोर्ट अवेलेबल है तो हमें उसको वन वे डिजाइन करना चाहिए, ठीक है। उसके अंदर अरेंजमेंट जो होता है रेनफोर्समेंट का, अब जरा वो देख लेते हैं कि वो कैसे हो रहा है। अब क्योंकि आगे जो चीजें मैं समझाने वाला हूं ये उसके लिए बहुत जरूरी है, है ना। तो ये हमारा एक वन वे स्लैब है, ओके, अभी मैंने आपको क्या बताया कि वन वे स्लैब के अंदर ये लॉन्गर साइड जो है, इन दोनों साइड के ऊपर लोड ट्रांसफर होने वाला है मेजरली, ठीक है। तो अब इसका मतलब क्या है कि यहां पर जो रेनफोर्समेंट दिया जाएगा, दो तरह के रेनफोर्समेंट हो गए हमारे स्लैब के अंदर, एक मेन रेनफोर्समेंट होता है और एक डिस्ट्रीब्यूशन रेनफोर्समेंट होता है। अब मेन रेनफोर्समेंट क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, जरा इसको भी ब्रीफली समझ लेते हैं। मेन रेनफोर्समेंट का मतलब वो रेनफोर्समेंट होता है जो जनरली आपके बॉटम में होता है और उसका काम होता है मेजर जो आपके लोड या बेंडिंग्स होते हैं, मोमेंट्स होती हैं, उसको ट्रांसफर करना, ठीक है। और डिस्ट्रीब्यूशन रेनफोर्समेंट जनरली इसके टॉप में होता है, यानी मेन के ऊपर होता है। डिस्ट्रीब्यूशन रेनफोर्समेंट का काम क्या होता है कि उसमें जो शियर क्रैक्स या टेम्परेचर स्ट्रेसेस की वजह से जो क्रैक्स होने वाले होते हैं उसको बचाना, उससे प्रिवेंट करना, ठीक है। तो ये उसका मतलब होता है। अब यहां पर ये जो हमारा स्लैब है वन वे, इसमें रेनफोर्समेंट का अरेंजमेंट कैसे होगा, अक्सर इसमें लोग कंफ्यूजन में रहते हैं। तो देखो ये है उसकी शॉर्टर साइड, ठीक है, और ये उसकी लॉन्गर साइड, ठीक है। अब हम जब वन वे के अंदर रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं तो ये जो रेनफोर्समेंट हम देंगे ये मेन रेनफोर्समेंट होगा वन वे का। Keep this in mind. ये क्या हो रहा है, this is the main reinforcement of one way slab. ये रेनफोर्समेंट शॉर्टर साइड के अलोंग है, parallel to shorter side. One way slab के अंदर जो रेनफोर्समेंट दिया जाता है मेन रेनफोर्समेंट, वो शॉर्टर साइड के अलोंग या शॉर्टर साइड के पैरेलल दिया जाता है। अब ऐसा क्यों करते हैं, ये इसका एक लॉजिक मैं आपको बताता हूं। चलिए मेरे पास एक पेन है और एक बुक यहां पर मैं आपको देता हूं। चलिए बुक भी ले लेते हैं, ठीक है। एक मान लीजिए कि ये आपका एक स्लैब है, ठीक है, ये स्लैब है आपका और ये बिल्कुल वन वे ही है, वन वे की तरह ही है, ठीक है। ये लॉन्गर साइड है, ये शॉर्टर साइड है। अब इसमें मैं क्या कर रहा हूं, ये जो मेरा मान लीजिए सरिया है, ठीक है, this let suppose कि ये सरिया है। यहां पर अगर मैं सरिये को इस तरह देता हूं, ये मैं इसको वर्टिकल दे रहा हूं, ठीक है, मतलब लॉन्गर साइड के पैरेलल में दे रहा हूं इसको, अलोंग इसको दे रहा हूं, तो यहां पर अगर इसमें बेंडिंग होगी तो बेंडिंग कैसे होगी, ऐसे होगी। देखिए ध्यान दीजिएगा, बेंडिंग ऐसे हो जाएगी इसकी, ठीक है, समझ में आ रही है आपको चीजें। यहां पर ये अब बेंडिंग ऐसे हो रही है तो इसके अंदर ये जो रेनफोर्समेंट है, मेन रेनफोर्समेंट, इसका कोई रोल नहीं आ रहा है क्योंकि ये तो इसके साथ ही बेंड हो रहा है। लेकिन अगर ये रेनफोर्समेंट मैं ऐसे दूं, मेन रेनफोर्समेंट ऐसे दूं, तो क्या अब ये इसको बैंड होने देगा? क्या मैं अब चलिए मैं इसको बैंड करता हूं यहां से, ये देखिए मैं इसको यहां बैंड कर रहा हूं, क्या ये इसको इजीली बैंड होने देगा? नहीं होने देगा। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, रेनफोर्समेंट को जो वन वे स्लैब होता है, जो मेन रेनफोर्समेंट होता है उसका, हम इसको यहां पर शॉर्टर साइड के पैरेलल देते हैं, ताकि ये जो है, ये जो इसका लोड आने वाला है वो पूरा उठाकर आधा यहां दे और आधा यहां दे दे, ठीक है। तो ये मेन रेनफोर्समेंट हो गया। और उसके ऊपर, इसके बिल्कुल जस्ट ऊपर जो है हमारा डिस्ट्रीब्यूशन रेनफोर्समेंट आ जाता है, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन रेनफोर्समेंट या डिस्ट्रीब्यूशन बार्स हम इसके ऊपर दे देते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन बार का क्या रीजन होता है, अभी मैंने बताया आपको उसका फंक्शन क्या होता है। जो एडिशनल शियर होते हैं या फिर जो टेम्परेचर की वजह से कुछ स्ट्रेस अंदर इंड्यूस होते हैं, उसकी वजह से उसमें कुछ क्रैक्स ना पड़े, वो क्रैक्स हमारे स्लैब को डैमेज ना करे, उस चीज को बचाने के लिए हम यहाँ पर एक्स्ट्रा जो हमारे टॉप में डिस्ट्रीब्यूशन बार्स होते हैं मिनिमम रेनफोर्समेंट के तौर पर वो प्रोवाइड कर देते हैं। ठीक है, ये वन वे स्लैब का रेनफोर्समेंट अरेंजमेंट मैकेनिज्म है, ध्यान दीजिएगा। ठीक है, यही फॉलो किया जाता है। अब वहीं पर हम अगर टू वे स्लैब की बात करें, let suppose ये आपके पास एक पूरा टू वे स्लैब है, ठीक है, ये हमारे पास टू वे स्लैब है। ओके, दिखाई दे रहा है आपको क्लियरली। तो अब टू वे स्लैब के अंदर क्या होता है कि भाई ये चारों तरफ से सपोर्टेड है, है ना, ये चारों तरफ से आपका बीम से सपोर्टेड है। अब इसमें जो रेनफोर्समेंट होगा वो हमारा रेनफोर्समेंट चाहे आप ये साइड का ले लो या ये साइड का ले लो, दोनों तरफ जो भी रेनफोर्समेंट होगा वो मेन रेनफोर्समेंट की तरह ही बिहेव करेगा। इसका एक पर्टिकुलर रीजन है क्योंकि यहां पर जो हम लोड आने वाला है वो चारों साइड पर डिस्ट्रीब्यूट होने वाला है, वो ऐसा नहीं कि किसी दो साइड पर डिस्ट्रीब्यूट होगा। तो हम जो भी रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करेंगे वो दोनों तरफ जो है इक्वली बिहेव करेगा, दोनों तरफ मेन रेनफोर्समेंट की तरह ही बिहेव करेगा। तो बेसिकली यहां पर भी बॉटम में मेन होता है, टॉप में डिस्ट्रीब्यूशन इसमें होता था, इसमें मेन होता है, टॉप में भी मेन, बॉटम में भी मेन। समझ में आई बात? दोनों इसमें मेन रेनफोर्समेंट होते हैं। तो ये बार्स का जो अरेंजमेंट है, जो रेनफोर्समेंट का जो अरेंजमेंट है, वो भी आप लोगों के लिए समझना बहुत जरूरी था। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि ये क्लियर हो गया होगा आपको कि दोनों के अंदर रेनफोर्समेंट का कैसा मैकेनिज्म होता है, कैसे अरेंजमेंट किया जाता है। ओके, अगर यहां तक क्लियर है तो एक लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। हम आगे बढ़ते हैं, अब वन वे के ऊपर थोड़ा और बात करते हैं। देखिए जनरली अमूमन अभी हमने क्या देखा कि अगर आपका Ly by Lx ratio greater than equal to 2 हुआ, ठीक है, और दो साइड पर वो सपोर्टेड है, तो उसको वन वे डिजाइन करते हैं। ठीक है, लेकिन इन प्रैक्टिस ऐसा अक्सर देखने में आता है कि आपके पास सपोर्ट कंडीशन ऐसी है कि वो चारों तरफ से सपोर्टेड है। जरा इसको फिगर के साथ मैं आपको बताता हूं ताकि आपको चीजें क्लियर हो। वैसे तो जनरली वन वे स्लैब हमारा दो साइड पर सपोर्टेड होता है, यानी दो साइड पर उसका लोड ट्रांसफर होगा और उसका Ly by Lx ratio greater than equal to 2 होगा। ठीक है, लेकिन साइड पर इन प्रैक्टिस ऐसा कई मर्तबा ये केस होता है कि आपके पास जो आपका स्लैब है वो चारों तरफ से सपोर्टेड है, यानी इधर से भी सपोर्टेड है, इधर से भी सपोर्टेड है, इधर से भी सपोर्ट, इधर, यानी चारों तरफ से बीम उसके अवेलेबल है, लेकिन उसका जो Ly by Lx ratio है वो ग्रेटर देन इक्वल टू 2 है। इसका मतलब क्या है कि सपोर्ट के हिसाब से वो टू वे है, लेकिन रेशियो, स्पान रेशियो के हिसाब से वो वन वे है। तो ऐसी कंडीशन में कंफ्यूजन होगा फिर कि सर अब इसको कैसे डिजाइन करें, इसको वन वे के तौर पर डिजाइन करें या टू वे के तौर पर डिजाइन करें। तो इसमें आपको सलाह दी जाती है कि इसको वन वे के तौर पर ही डिजाइन किया जाना चाहिए, वन वे, ठीक है। अब वन वे स्लैब के डिजाइन करेंगे तो फिर इसमें कुछ दिक्कतें आती हैं कि क्योंकि वन वे स्लैब के अंदर फिर यहाँ क्या हो रहा है कि हम जब रेनफोर्समेंट दे रहे हैं तो पूरा लोड यहां पर जाएगा, ठीक है। अब यहां पर भी सपोर्ट है, है ना, यहां पर भी सपोर्ट है, तो यहां पर भी थोड़ा बहुत लोड जा सकता है। अब लोड जाएगा तो फिर वहां पर टेंशन, नेगेटिव मोमेंट वगैरह जनरेट होगी, तो वहां क्रैक हो सकता है। तो फिर क्या करना है, हमें वन वे डिजाइन करना तो कैसे करना पड़ेगा? तो देखिए यहां पर अरेंजमेंट थोड़ा सा हमें बदलना पड़ेगा। और बदलने के अंदर क्या है कि जो भी हम ये वन वे के अंदर जो मेन रेनफोर्समेंट देते हैं, वन वे स्लैब के अंदर जो मेन रेनफोर्समेंट देते हैं, उस मेन रेनफोर्समेंट को थोड़ा हैवी कर देना पड़ेगा। मेन रेनफोर्समेंट को थोड़ा हैवी कर देना पड़ेगा, जिसकी वजह से ये जो मेन रेनफोर्समेंट है, ये पोर्शन है, ये थोड़ा स्टिफ हो जाए। ये दोनों साइड अगर स्टिफ हो गई, इसका मतलब मेजर जो लोड होगा ये दोनों साइड पर ट्रांसफर होगा। अब ये कहां से आई बात, तो ये इलास्टिक थ्योरी से आई है ना। इलास्टिक थ्योरी का क्या कहना है कि जो पोर्शन जितना स्टिफ रहेगा, जितना स्टिफनेस उसकी ज्यादा रहेगी, उतनी उसको लोड को बियर करने की या ट्रांसफर करने की कैपेसिटी ज्यादा रहेगी। सिंपल सा फंडा है। अगर मैं आपको और भी अच्छे से समझाऊं तो मैग्नेट आप देख लीजिए, एक बहुत पावरफुल मैग्नेट लीजिए और एक कम पावर का मैग्नेट लीजिए, मतलब जिसकी मैग्नेटिक फोर्स कम हो और एक बहुत ज्यादा मैग्नेटिक फोर्स वाला लो, ठीक है, और सामने कुछ पिंस वगैरह रख दो आप, है ना। अब दोनों को एक साथ आप सामने ले जाओ तो जो ज्यादा पावरफुल मैग्नेटिक फोर्स वाला मैग्नेट रहेगा वो ज्यादा पिंस को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, और जो कम पावर वाला या कम फोर्स वाला मैग्नेट रहेगा वो कम पिंस को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। तो सेम वही फंडा यहां पर भी है। इलास्टिक थ्योरी के मुताबिक जितना ज्यादा स्टिफ आपका मेंबर रहेगा या जितना ज्यादा स्टिफ वो पोर्शन रहेगा, उतना ज्यादा लोड को अपनी तरफ जो है खींचेगा और अपनी तरफ से ट्रांसफर करेगा। तो वही चीज हमें क्या करना है कि इस रेनफोर्समेंट को थोड़ा हैवी कर देना है ताकि ये जो दो साइड है वो ज्यादा स्टिफ हो जाए और मेजर जो लोड होगा वो यहां ट्रांसफर हो जाए। लेकिन अभी भी पिक्चर खत्म नहीं हुई है, क्योंकि मेजर लोड गया है, माइनर सर जो लोड होगा वो यहां यहां ट्रांसफर हो सकता है, शॉर्टर साइड के ऊपर थोड़ा बहुत लोड ट्रांसफर हो सकता है। तो उसको टैकल करने के लिए, है ना, अगर हमने उसको टैकल नहीं किया तो क्या होगा कि जो लोड यहां ट्रांसफर हो रहा है उसकी वजह से यहां पर क्रैक होगी, बहुत डीप क्रैक हो सकते हैं, आपके स्लैब को बहुत ज्यादा डैमेज कर सकते हैं भविष्य के अंदर। तो उससे बचने के लिए हम क्या करेंगे, यहां पर ये जो पोर्शन है इसके टॉप में मिनिमम रेनफोर्समेंट प्रोवाइड कर देंगे। जो सपोर्ट है उसके वहां टॉप में मिनिमम रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करेगी, क्योंकि यहां पर भी तो बीम है ना, ठीक है, तो यहां पर भी नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट आ सकती है, यहां पर टेंशन आ सकता है, यहां पर टॉर्शन हो सकता है, तो यहां पर चांसेस है तो उसको प्रिवेंट करने के लिए, उसको अवॉइड करने के लिए हम क्या करते हैं कि यहां पर मिनिमम टॉप रेनफोर्समेंट प्रोवाइड कर देंगे, जिसकी वजह से अगर थोड़ा बहुत माइनर लोड यहां ट्रांसफर हो भी जाता है तो वो रेनफोर्समेंट उसको आसानी से हैंडल कर ले। ठीक है, तो हमने देखा अभी केस कि भाई हमारे पास सपोर्ट कंडीशन टू वे वाली थी और स्पान कंडीशन वन वे वाली थी। हमने क्या करना था, वन वे डिजाइन करना था, और वन वे कैसे डिजाइन करना था, तो रेनफोर्समेंट का अरेंजमेंट के अंदर हमें प्ले करना था और वो हमने देख लिया। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि ये जो एक आपको कंफ्यूजन था वो भी दूर हो गया होगा, और आप जब आगे प्रोजेक्ट पे काम करोगे तो अक्सर आपको इस तरह के प्रॉब्लम्स या कंफ्यूजन आएंगे, तो यहां पर आपकी वो कंफ्यूजन दूर हो जाने चाहिए। ठीक है, चलिए, तो अब हमने देख लिया कि भाई यहां पर मिनिमम रेनफोर्समेंट कैसे देना है और कहां पे देना है। देखिए अब एक और इंपॉर्टेंट चीज पे बात करते हैं, थोड़ा इसको रफ कर देते हैं। अब इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जब आपका स्लैब का स्पान, ये नोट कीजिएगा, ठीक है, जब आपका स्पान ग्रेटर देन 3 मीटर हो और उस पे जो लाइव लोड हो वो भी greater than 3 kilo newton per metre square हो, ये दो पैरामीटर ध्यान दीजिएगा। अगर 3 मीटर से ज्यादा का स्पान हुआ और लोड आपका 3 kilo newton per metre square से ज्यादा हुआ, तो ऐसी सिचुएशन में टू वे स्लैब्स जनरली ज्यादा इकोनॉमिकल माने जाते हैं, ज्यादा इकोनॉमिकल पड़ते हैं। ठीक है, क्योंकि टू वे स्लैब के अंदर सबसे पहला एडवांटेज तो ये है कि उसके दोनों जो रेनफोर्समेंट होंगे वो एज अ मेन की तरह बिहेव करेंगे, और उसमें दोनों रेनफोर्समेंट मेन की तरह बिहेव कर रहे हैं, तो चारों दिशाओं में, चारों साइड के ऊपर जो लोड ट्रांसफर हो रहा है वो ज्यादा एरिया में, ज्यादा एजेस पर हो रहा है, तो इंडिविजुअल एज पर जो मोमेंट जनरेशन होता है as compare to one way slab वो कम हो जाता है, तो उसकी लाइफ बढ़ती है, उसका परफॉर्मेंस अच्छा होता है और वो ज्यादा इकोनॉमिकल भी होता है। ठीक है, तो ये कुछ एडवांटेजेस हैं। अगर ये स्पान 3 मीटर से ज्यादा और लोड आपका 3 kilo newton per metre square से ज्यादा है, अगर ये कंडीशन नहीं हो रही है कि 3 मीटर से कम आपका स्पान है या छोटा स्पान है, थोड़ा सा लाइट लोड है, तो फिर तब तो वहां पर वन वे टू वे के अंदर कोई एज सच मेजर डिफरेंस नहीं है उसकी डिजाइन के अंदर या उसकी इकोनॉमी के ऊपर, आप दोनों में से कोई भी पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर ज्यादा हैवी है तो टू वे के ऊपर जाइए, अगर थोड़े से लाइट हैं तो फिर आप वन वे के ऊपर जाइए। ठीक है, तो ये चीजें आपको समझ में आ जानी चाहिए कि कैसे करना। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, आपके स्लैब के type one way two way ये केवल उसका रेनफोर्समेंट या स्पान ही तय नहीं करता, बल्कि उसकी जो कंटिन्यूअसनेस होती है दूसरे स्लैब के साथ, जो कंटिन्यूटी होती है वो भी मैटर करती है, वो भी डिपेंड करती है। अब आप कहोगे सर ये आप क्या बोल रहे हो, समझ नहीं आ रहा है, तो देखिए अब मैं आपको जरा फिगर से समझाता हूं। ठीक है, ये आपका एक रूम है, ठीक है, या स्लैब मान लीजिए इसको, ये स्लैब है, ठीक है, ऑब्वियसली स्लैब के ऊपर, रूम के ऊपर स्लैब होता है, और ये दूसरा आपका स्लैब है। ठीक है, ये दूसरा स्लैब है आपका, ठीक है। अब ये जो है यहां से भी सपोर्ट है इसको, मतलब चारों तरफ से ही पूरा सपोर्टेड ही है, ठीक है। ओके जी, पिक्चर थोड़ी सी इधर उधर हुई तो इसको इग्नोर कीजिएगा, उसके लिए माफी चाहता हूं मैं। हमारा असल अभी मेन मुद्दा क्या है, चीजों को समझना। पिक्चर थोड़ी सी ठीक ठाक है, ड्राइंग मेरी उतनी अच्छी नहीं है, ठीक है, कॉन्सेप्ट अच्छे हैं। ओके जी, चलिए, तो ये हमारे कॉलम का अरेंजमेंट है इस तरह से, ठीक है। हाँ, पिक्चर वाकई में बहुत खराब है, टेढ़ी मेढ़ी सी है, लेकिन इग्नोर कीजिए उसको, ठीक है। अभी कॉन्सेप्ट पे ध्यान दीजिए। तो मैं क्या बोल रहा था आपको कि स्लैब का जो टाइप वन वे होगा, टू वे होगा, वो डिसाइड उसकी कंटिन्यूटी भी होता है कि दो स्लैब अगर आजू बाजू हैं, एडजेसेंट हैं, तो दोनों स्लैब के अंदर क्या कंटिन्यूटी मेंटेन हो रही है, और होनी चाहिए, कंटिन्यूटी मेंटेन होनी चाहिए। अगर कंटिन्यूटी मेंटेन होती है तो आपका पूरा स्ट्रक्चर एक बहुत अच्छा ज्योमेट्री के साथ बिहेव करता है, और अगर उसमें ज्योमेट्री उसकी मैच नहीं हो रही है, कंटिन्यूटी स्ट्रक्चर में मैच नहीं हो रही है, तो प्रॉब्लम्स आते हैं फिर, ठीक है। क्या प्रॉब्लम आते हैं वो भी देखेंगे। चलिए, तो अभी गौर कीजिएगा इस बात के ऊपर कि ये हमारा वन वे स्लैब है, ये S1 one way slab हमारा, ठीक है, स्लैब 1 है। अब ये S2 है भाई साहब, इस पे ध्यान दीजिएगा। हमारे लिए डिसिसिव फैक्टर ये है कि इसको क्या करना है, इसको टू वे करना है कि वन वे करना है, ठीक है। अब कहोगे आप कि सर ये हमने वन वे कर दिया और ये टू वे की तरह लग रहा है तो इसको टू वे कर देते हैं, है ना, या इसको वन वे करें, क्या करना है। अब देखो इसमें ये वन वे है तो इसका जो लोड होगा वो डेफिनेटली यहां इस बीम पे जाएगा। ये वाला बीम है ना हमारे पास, ये बीम है हमारे पास, तो इसका लोड आधा यहां पर जाएगा, आधा यहां पर जाएगा, ठीक है। अब अगर इसको भी मैं वन वे कर देता हूं, मैं एग्जांपल के तौर पर आपको समझा रहा हूं ताकि चीजें आपको समझ में आए, डिफरेंस पता चले आपको, कंटिन्यूटी का क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है। तो अगर मैं इसको भी वन वे कर देता हूं तो, और ऐसी होते हैं सिचुएशन कई जगह, है ना, कि because हम इस फील्ड में काम कर रहे हैं, हमें पता है कि कई सारे केसेस इस तरह से आते हैं, तो उसको कैसे हैंडल करना है। तो देखो अगर मैं इसको वन वे डिजाइन कर लूं तो इसका लोड कहां जाएगा, यहां जाएगा और यहां जाएगा, ठीक है। अब हमने देखा, क्या देखा कि इसका लोड यहां पर आ रहा है ये बीम के ऊपर, और इसका लोड यहां जा रहा है, मतलब इन दोनों स्लैब के अंदर कोई तालमेल नहीं दिख रहा, मेल जोल नहीं दिख रहा, कंटिन्यूटी हमें नजर नहीं आ रही। कैसे नहीं आ रही है? क्योंकि भैया यहां से ये लोड यहां जा रहा है और इधर से कोई लोड नहीं आ रहा है। अब जब इधर का लोड जाएगा, इधर से कोई लोड नहीं आएगा, तो इसके अंदर ट्विस्टिंग हो सकती है, ट्विस्टिंग मोमेंट इसमें इस बीम के अंदर जनरेट हो सकती है, जो फर्दर आपके स्ट्रक्चर के लिए अच्छी बात नहीं है। तो ट्विस्टिंग मोमेंट होगी, है ना, उससे बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं, और फिर क्योंकि कंटिन्यूटी भी नहीं है इसके अंदर, तो कंटिन्यूटी मेंटेन करने के लिए और इसकी ट्विस्टिंग मोमेंट से बचने के लिए क्या करना पड़ेगा, अगर इसको हम, चलो मैं थोड़ा सा क्लीन कर देता हूं, ठीक है, ये इसको हटा दिया मैंने यहां से, ठीक है। मैं क्या करता हूं, इसको यहां पर अगर टू वे की तरह डिजाइन कर लूं, If I design this slab as two way slab, तो क्या हो रहा है, यहां से ये लोड इधर आ रहा है और यहां से ये लोड इधर आ रहा है, यहां से ये लोड इधर आ रहा है, ठीक है। अब आप देखिए जरा कि इधर का लोड इधर जा रहा है, इधर का लोड इधर जा रहा है, मतलब दोनों तरफ से एक बैलेंसिंग एक्ट हो रहा है। ये एक कदम आगे बढ़ रहा है, ये भी एक कदम आगे बढ़ रहा है, और ये बीम के अंदर जो ट्विस्टिंग वाला फिनोमिना था वो भी अब अवॉइड हो गया, ठीक है। तो ये बेहतर है और कंटिन्यू हो गए दोनों भी, दोनों के अंदर कंटिन्यूटी मेंटेन हो गई। तो this is also the deciding factor कि मुझे एडजेसेंट स्लैब वन वे रखना है या टू वे रखना है, ठीक है। ये चीजें आपको यहां तक क्लियर हो गई, यस और नो कमेंट के अंदर जरूर बताइए मुझे, ठीक है। बहुत सारी चीजें हैं ना, और बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। जब आप डिजाइन करोगे, करने बैठोगे, तो ये चीजें आपको अक्सर परेशान करती है, कंफ्यूज करती हैं, और फिर आप पूछने के अंदर वक्त समय अपना गवाते हो लोगों से, आप इसको फोन करोगे, उसको फोन करोगे, अगला बोलेगा कल मेरे पास आना, तो आप धक्के खाते हो। उससे बेहतर ये है कि थोड़ा बहुत टाइम निकाल कर थोड़ा दिमाग और फोकस यहाँ रखकर चीजों को समझ लीजिए, आपके लिए बेहतर है। हम आपसे कोई पैसे नहीं मांग रहे, हम आपसे कोई ज्यादा कुर्बानी नहीं मांग रहे, हम आपसे कोई ज्यादा कुछ बड़ी चीज नहीं मांग रहे, बस थोड़ा सा वक्त और अपना फोकस मांग रहे, दे दीजिएगा और सीख लीजिएगा, ठीक है। अच्छी बात है आप लोगों के लिए। ओके, तो यहां पर ये वन वे टू वे वाला फंडा हमने समझ लिया। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज, बड़ी खास चीज है, वो भी समझ लीजिएगा ध्यान से उसको। उसके बाद फिर हम इस वीडियो को यहाँ एंड करेंगे और फिर अगले वीडियो के अंदर कुछ और चीजों को डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी आखिरी चीज क्या है, ध्यान दीजिएगा। देखिए, आप जब भी स्लैब डिजाइन कर रहे हो तो आपके पास कैंटिलीवर स्लैब का ऑप्शन है, आपके पास सिंपली सपोर्टेड स्लैब का ऑप्शन है, आपके पास कंटिन्यूअस स्लैब का ऑप्शन है, है ना। तो ये जो ऑप्शंस आपके पास मौजूद हैं उसमें हमेशा ध्यान दीजिएगा कि जो कैंटिलीवर स्लैब होता है, मैं एक काम करता हूं पहले इसको रफ कर देता हूं, ठीक है। जो कैंटिलीवर हमारा स्लैब होता है, कैंटिलीवर स्लैब के अंदर जो मोमेंट जनरेट होती है भाई साहब, वो आपके सिंपली सपोर्टेड से 4 गुना ज्यादा जनरेट होती है। अगर आप उसका फॉर्मूला देख लो तो आपको पता मालूम पड़ जाएगा। जिस जिसको फॉर्मूला आता है कमेंट के अंदर लिखिएगा, ठीक है, और नहीं आता तो मना कर दीजिए, नो लिख दीजिएगा। तो आप वन वे सॉरी, आप जो कैंटिलीवर स्लैब आप अगर सोच रहे हैं तो ये बात भी सोचिएगा कि कैंटिलीवर स्लैब के अंदर जो मोमेंट जनरेट होती है as compare to simply supported वो 4 गुना ज्यादा होती है, और कैंटिलीवर के अंदर moment as compare to continuous या फिक्स स्लैब वो 6 गुना ज्यादा होती है। तो आपके लिए अच्छी बात क्या है कि कैंटिलीवर को अवॉइड किया जाए जहां तक हो सके वहां तक, ठीक है। और डिफ्लेक्शन का भी क्राइटेरिया देखें तो डिफ्लेक्शन कैंटिलीवर स्लैब के अंदर as compare to other slab, simply supported slab, as compare to simply supported slab, cantilever के अंदर डिफ्लेक्शन 9.6 टाइम्स ज्यादा होता है।
देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है, बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, ये डिसाइडिंग फैक्टर होते हैं कि आपको कैंटिलीवर देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। कैंटिलीवर हमेशा माना जाता है कि तभी दे जब आपके पास कोई और ऑप्शन वहां पर नहीं बचा, आप वहां पर कोई पिलर्स वगैरह कॉलम्स वगैरह नहीं दे सकते, बड़ी मजबूरी है, कोई ऑप्शन ही नहीं है, then only go for cantilever slab, otherwise provide simply supported और फिक्स स्लैब। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें थी, ठीक है। अब देखिए आगे और भी चीजें हैं स्लैब के अंदर, जैसे कि हमारे बालकनी के अंदर जो हम स्लैब देते हैं उसमें भी कई कैंटिलीवर होते हैं, कुछ सिंपली सपोर्टेड होते हैं, उसमें भी अलग अलग टाइप के स्लैब होते हैं। बालकनी के अंदर भी जो कॉर्नर बालकनीज होती है, कॉर्नर जो स्लैब होते हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट स्लैब होते हैं, उनके बारे में भी काफी लोग कंफ्यूज रहते हैं। और इसके अलावा आप लोगों ने कैनोपी का नाम सुना होगा, कैनोपी, पोर्च, जैसे कैनोपी का मतलब होता है कि आप अभी इमेज यहां पर देख सकते हो, तो ये जो कैनोपी के स्लैब होते हैं, है ना, ये बड़े इंपॉर्टेंट स्लैब होते हैं और काफी जगह यूज किए जाते हैं एंट्रेंस के ऊपर। तो कई लोग इसके अंदर भी कंफ्यूज होते हैं कि सर इसको कैसे डिजाइन करना है। तो देखिए ये सारी जो चीजें हैं आने वाले वीडियोस के अंदर रखते हैं, सारी चीजें एक वीडियो के अंदर देख लेंगे तो आपका भी दिमाग चकरा जाएगा और इतना आप हजम भी नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो आज की इस वीडियो के अंदर हमने क्या देखा, हमने देखा कि स्लैब की Structural planning कैसे होती है, one way slab, two way slab, उसके अंदर कुछ कंफ्यूजन्स वाले जो केसेस होते हैं वो कैसे हैंडल करना है, रेनफोर्समेंट का अरेंजमेंट कैसे देखना है। This all things we have discuss in simplest and easiest way. उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो के अंदर शुरू से लेकर आखिर तक जो भी मैंने आपको समझाया, जो भी बताया, जो भी सिखाया, वो आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। उसके बावजूद भी अगर कोई कंफ्यूजन, कुछ क्वेरी रह जाती है तो आप बेझिझक कमेंट के अंदर लिख सकते हो, या फिर हमें व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम पर, Instagram पर, फेसबुक पर, हमारी technical civil एप्लीकेशन पर, जहां मन चाहे वहां आप जुड़कर हमें वहां से आप पूछ सकते हो। हम कोशिश करेंगे आपके साथ जुड़ने की और आपके सवालों के जवाब देने की, आपके कंफ्यूजन को दूर करने की, या फिर अगले वीडियो के लिए भी हम आपका इंतजार करेंगे, ठीक है। चलिए तो आज की इस वीडियो को फिर इसी टॉपिक पर यहीं पर समाप्त करते हैं। अगले वीडियो के अंदर जो बाकी स्लैब्स और बाकी जो केसेस हैं कैनोपी, पोर्च वाले, बालकनी के स्लैब वाले, वो अगले वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। और ये सीरीज इसी तरह से आगे कंटिन्यू रहेगी। अभी हम उसके बाद स्टेयर जो होते हैं उस पर भी बात करेंगे, उसके बाद हम फुटिंग्स की बात करेंगे। तो ये वन बाय वन सारे जो हमारे मेन जो स्ट्रक्चरल मेंबर्स होते हैं उनको हम एक एक करके डिस्कस कर रहे हैं। आपने अगर कॉलम और बीम के एपिसोड्स को नहीं देखा तो उनको भी एक बार जरूर देख लीजिएगा। उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर यहाँ आई बटन है वहां से भी आपको मिल जाएगी। आप वहां से आराम से उन दोनों वीडियोस को देख लीजिए, आज की वीडियोस को समझ लीजिए। कोई कंफ्यूजन होता है तो अगले वीडियो के लिए बचा के रखिएगा, अगले वीडियो में आपके कंफ्यूजन को दूर करेंगे और फिर अगले वीडियो के अंदर नए टॉपिक के साथ आपसे मुलाकात करेंगे, ठीक है। चलिए तो फिर आज के इस वीडियो को यहीं समाप्त कर रहे हैं। दोबारा आपसे अगले वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप अपना और अपनों का पूरा ख्याल रखिएगा। आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करना ताकि सभी अपडेट्स आप तक पहुंच पाए टाइम टू टाइम, ठीक है। चलिए तो इसी के साथ आज के लिए अलविदा लेते हैं। अगले वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप अपना और अपनों का पूरा ख्याल रखिए। धन्यवाद।